आप देख रहे हैं सिटीनिया न्यूस चैनल अक्की आवाज इस न्यूस के पेश करता है कास्मिक पेक्सुन एक बार जो खाए यहां बार बार आने को चाहे यहां इसलाम अलेकूम नाजरीन सिटीन इानी न्यूस के रियासती खबरों के बिलेटेन आएने देकन में मैं हूँ नौशीन, खबरों से पहले देखते हैं, अदीस शेरीफ अधादीस नबवी सलालाहु आलेही वसल्म जनाब महम्मद सलालाहु आलेही वसल्म ने फर्माया इन्नमल अअमाल बिन्नियात बखार शरी अअमाल का दार मदार नियत पर है तफसीली खबरों से पहले डालेंगे एक नजर आज किये हैं सुरखियों पर रियासती वज़रा महम्मद महमुद अली इटाला राजेंदर और मुलारेडी ने बस्ती दवाखानों का किया इफ्तिता बिहार के नौमंदखिवा अराकी ने असेमली की हिदराबाद में सदर मचलिस परस्टर असदुदी नोवेसी ने की मुलाकार और माईम एम एमले अहमद पाशा खाद्वी पर बीजेपी कार्कुनों के हमले की कोशिश रुक करेंगे तफसीली और एहम ख़बरों की जानी हल्खे इसमली चार मिनार के बाल सिटी खेट इलाखे के प्लेगरॉंड में आज बस्ती दवाखाने का इफ्तिता वजर दाखला मौमाद पहम एमुद अली ने किया है इस मौके पर इनके हमरा महामी रुकन एसमली मुमताज आहमद खान और रुकन कानूनसास कांसल रियाज अलहसन आफंदी मौझू थे इस मौके पर वजर दाखला ने कहा के अवाम को बहतर सहथ की फराहमी और गरीब अवाम को मेहारी इलाज पहुंचाने के खर्दे हुकूमत की जानिब से बस्ती दवाखनों का आखास किया जा रहा है मौसम सर्मा के पेशे नजर बीमारियों में इजाफा हो सकता इसलिए दवाखने के अम्रे को इन्होंने चौकना रहने की हिदायत भी दी रियासती वजीर सहत इटाला राजिंदर ने आज खुद बुलापूर मंडल के दततरिया नगर में एक बस्ती दवाखने का इफ्ता अनजाम दिया है इस मौके पर वजीर मौसम ने कहा कि इस दवाखने में तमाम तरहा के मौइनजात मुफ्त किये जाते हैं दवाखनों में डॉक्टर सुर्दी करमला हमेशा दस्तियाब रहेगा वजीर मौसम ने कहा कि शेहर में मौझूद बस्ती दवाखनों के अलावा मजीद नवत दवाखने कायम के करने के लिए हुकुमत तयार है नवाखनों कारि वोरा सासा सब्द अधिगा अधियंगा वोरा इंभाजर आ दायवरा लार्घ। मा कि अधिर की खरी शेंद रहा हो नावेट कि और वुक्टर सम्ट अधिए उने श्रीवरा बत्ति हैं भाइड लेगंगा बखिछ नहां को बाइड़ कर दो वह दो प्रतार बाह चाह पर चाहब पॉरेड़ हमार को पॉरा कर दोदेशका ओपनी अधिवार जो निक्तियों बख्करोज गोला अफिन लेकोंडा इन बस्तिदावाका नागाना लाव दो अधिवा निक्तियों अन्य साप्ट कोड़े काथ चेसकोई तरह नहीं दाविश्च नेकोंडा नहीं रक्ता पच्छेविगानी इतरा पच्छेवार चेश्चेविए इ ऑच्छेविगाँ पच्छेविगा हुः निक्तियों अधिन नहीं दाविश्चेविगार आफिश्चेविगाँ फच्छेविगाने नहीं दाविष्का नागाव City कुपगा दीरें आदवीची चिक्जब्सोह ने को आर्पा नाए पासिखई फीक्तियों गुपेशब्स रियास्ती वजीर बराय लेबर मुलारेडी ने आज कुवर्टपली के पीएच बी कॉलोनी में बस्ती दवाखने का इव्तिता अन्जाम दिया है इस मौके पर महां मौझूद आवाम को मुकातिब करते हुए इन्होंने कहा कि आवाम को बहतर सहत की फराहमी के लिए रियास्ती हुकूमत के जानिब से जुमला इस तरह की 350 बस्ती दवाखने खायम किये जा रहे है आवाम से भी इन्होंने अपील की कि वो इन दवाखने के अमले को भी हिदाय दिये कि वो दवाखने को आने वाली आवाम को मुकम्म सहुलियाद फराहम करे प्राणाम इंचको नम तानिकी गावरो मा एमेल सी गारू मा कार्पुरेटर सीनुवास गारू मिगता डाक्टरला प्रुन्दम तोटी इरोजु इस बस्ती दवाखना प्राणाम इंचको नम एद यमायना वेद प्रजल निवसिंचे प्रांतम लो कतोक्करिकुड अंधु गुड अधे माधिरीका मानश्येटचम सी पर्दिलो मुडवंद ले आभाई बस्ती दावकानले कुड मना प्रारम मिल्चकुनम। यह धियमायना हत्ोक्करिकुड प्राणाम थेदोलक्कु चेम्रिलिप्फण गानी मना अरोक्यषरी गानी वन्ञिकुड बारत देशम ले बिहार इंदहाबात में कामियाब मजलिस के पांच और आकिने असेम्ली सदर बिहार मजलिस फरुकने असेम्ली उमोर अक्तरुलीमान के ख्यादत में कल शाम बजर्य तयारा हिदरबाद पहुँचे थे आस सुबा सदर मजलिस वरुकने पार्लिमेंट हिदरबाद असदुदीन उवेसी की रियाश का परवाके शास्त्री पुरम में उन्सेम्लाकात के लिए पहुँचे जहां बैरिस्टर असदुदीन उवेसी ने इनका गरम जोशी के साथ इस्तखबाल किया है कहा ये जा रहा है कि मुलाकात के दोरान ही बिहार में मजलिस की मस्तक्बिल की हिकमत अमली भी तैग की जाएगी हमायो नगर पॉलिस टेशन के हुदूद में कौंगरेस खायद मुहमद मसूद अहमद पर मजलिस खायदीन ने हमला कर दिया मसूद अहमद के मताबिख इंचार्ज हलके नामपली कौंगरेस फिरुस खान की जानिब से लागे की मतास्रिन के 11,000 दर्कास ते जी हमसी में दाखिल की गई थी जिसमें 110 कांदानों के लिए रखमी अमदाद मनसूर की गई थी बल्दी ओदेदारों की दर्कास पर वो खेके मतास्रिन की निशायन दही के लिए बल्दी मलास्मिन के साथ अहमद नगर पहुंचे थे जहां एमले जाफर हुसेन मेराज ने इन पर हमला किया जिसकी वज़ा से इनके चेहरे पर जखम आए कॉंग्रिस खायद ने मसूद एहमद के हमरा हमायू नगर पॉलिस टेशन पहुंचकर एक मुकदमा दर्च करवाया है जिसमें हैमले जाफर हुसेन पर हमले का रास्त जिमेदार करार दिया गया फ्लड रिलीफ दब्बूल पाइस्ता पुड़ो दीन लो अफका तोकलो आती हुनाई डिस्क्रिमिनिशन हैतुंदी इंजस्स हैतुंदी मेरु कैश्च मनी ट्रस माइम चेतलो पेटेशनर वालू नीडी परसेंच की स्तेलेरू एवर विक्टम्स वालको इस्तेलेरू अनी वाकट 10 डेज लूची मेर अजिटेशन चेश्टो नहीं नीना केटीर की नेन ट्वीटर पेटीना आँ ट्वीटर लोग क्लियर कटाना 250 क्रोर्स माएम निनका ट्रस कैडर तीने स्नर मिरू कोवीड नैंटीन उन्टे 1500 रुपीस चेक तो चिनर इदी सीम रिलीफ फंड नेवर आया जागिर गादू केटी आर दे ग्रेट नियाएम चेंडी नासरन यहां पर वक्त तो चला है मुक्तिसर से वक्त वेगा नासरन नियाएम। तुम अब खा रहे हम हर साल खाते हैं अरे यह मैभूब नगरी जने माब आप पूरे चलंगाना की नंबर वन आवाड़ बैगरी है वाई की हर साल न्यू यर के मौखे पर यह इंकने केक आडर करतो हूँ हूँ हो देखो यह साल का भी आडर कर दिया आप लोगा भी कॉस्मिक टेख जोन से आज ही ओडर कर लो है साल का केस यह कॉस्मिक टेख जोन का केस जो खाए बार वो खाना चाहें भार बार कॉस्मिक टेख जोन वी साइड है फ्टेख जोन वी साइड है फ्टेख बैंक अवर्मट अस्पितल रोग महभूब नगर फोर नमबर 08 542 2 4 5 6 6 6 6 सेल नमबर 9985261007 944155 4455 क्या आप अपने कारोबार, तिजारती इदारे, स्कूल और कॉलेज की भेतर तश्हिर या अड़र्टाइजमेंट चाहते हैं तो हमारे वाहिद रियासती उर्दू ओ तिल्गू टीवी चैनल सिटी इंडिया न्यूस पर इश्तिहार दें हमारे चैनल के प्रिग्राम हैदरबाद की दोनों शहरों में केबल नेटवर्क्स, आईजे नेटवर्क को चॉइस नेटवर्क की चैनल नमबर 33 और 50 पर और महभूब नगर और रियासत की दूसरे अजला में सिटी डिजिटल के सिटो बॉस के चैनल नमबर 22 पर टीवी पर देखे जा सकते हैं और सोशल मीडिया प्लैटफर्म, यूटूब, फेस्बुक, इंस्टाग्राम और हमारे मोबाइल अप, सिटी इंडिया न्यूज अप और हमारे वेबसाइट पर सारी दुनिया में हमारे प्रेग्राम देखे जाते हैं तो देर किस बात की स्क्रीन पर नजर आ रहे हमारे फो नमबर पर रब करें और फॉरण अपना इश्तिहार बुक करवाले वाफ़े के बाद बढ़ते हैं मजीद एहम हबरों की जाने हमले याखुदपूरा सेद अहमाद पाशा कादरी ने आज अपने हलका याखुदपूरा के गौली पुरा में एक बस्ती दवाखने के अव्तिता करने के लिए पहुंचे ठीक उसी वक्त कुछ बीजेपी कारकुन वहाँ पहुंच गया और मायम के खिलाफ नारे बाद शुरू की फिर अचानक अहमद पाशा कादरी पर हमले की कोशिश की लेकिन वहाँ पर मुस्ताइब पुरी सहलकार और मायम कारकुन ने बीजेपी खायदीन की इस कोशिश को नाकाम बना दिया और इस तरह एक बड़ा वाक्या टल गया पेशे हमारे नमायंदे मुहम्मद वाजी की ये रिपोर्ट महिकमे सहत और दिगर महिकमों की जानिब से बार बार ये इंतबा दिया जा रहा है कि करोना की दूसरी लहर आ रही और ये सर्थ मौसम इसके लिए काफी सासकार है लेकिन चाहा हुकुमती अदारे इस खुसूस में एतियाती अग्दामाद करने चाहिए वो अपने मुनाफ़ के लिए कुविट नाइंटीन के तमाम जवाबत बलायताख रखे हुए है महिकमे आर्टीसी भी इसी में से एक है जिसकी बसों में भरबर कर मसाफिरों को सवार किया जा रहा है और बसों में कहीं भी कुविट जवाबत का क्याल नहीं रखा जा रहा है ऐसा लग रहा है कि महकमे के लिए अवाम की जानों की फिकर नहीं सिर्फ अपने मुनाफ़ की फिकर है इस खुस्स में हमारे नुमाइनदे मुहमत अकरम अबास ने आटीसी बसों का आहाता किया है आएए डालते हैं इस पर एक खुस्सी नजर इसके कंड़क्टर साहब से और यहां बैठे जितने पैसेंजर से जैसा के करोना के दूसरी लहर के बारे में बता दिया गया है आप देख सकते हैं कि क्या आटीसी मुहकमा इन जाप्तों का खयाल रख रहा है या नहीं आईए हम बात करते हैं हमारे बस के इस बस के कंड़क्टर साहर से और लोगों से भी बात करने के हम कोशिश करते हैं जी कंड़क्टर सर हम यह जानना चाहेंगे के जहां कम्यूनिटी एक हिदराबाद की एक अवाम जो है उसो जाद अतर इन हिसार आटीसी बसों पर कर रही है अपने सफर के लिए तो बताया यह भी जा रहा है कि दूसरे करोना वाइरस की वाबाव फैल रही है तो आटीसी बस में किस तरीखे का जाप्त का ख्याल रखा जा रहा है यह खरणा प्राबलों में पूरा खरणा प्राब हो गए ना इसका पॉब्लिक नहीं निकल रही है अब बार बज्री जो जो गूल सेंट एक सीट पे एक आदमी को बैठना है अब एक के साथ दो दो तीन तीन बैठे रहे हैं तो यह पतर इसके बारे में क्या है अब बाट की गई थी जा इस्टार्टिंग में एक टेप एक सीट पे बैठना है इक पे नहीं बैठना है मगर आपकी बस में देख रहा है कि एक तीन तीन लोग एक साथ बैठे में है विताट शोचल डिस्टेंसिंग तो कहीं आदमी को करोना पॉजिटिव केस और वो बस म सब्सक्राइब तो जिसकी वज़े से सारे लोग मुतासिर हो जाएंगे तो इसी बताइए चारा लोग कर रहे हैं तो फिर इस तरीखे से प्रिकॉशनरी स्टेप्स कुछ भी नहीं है तो देखा दोस्तों आपने पैसेंजर कभी एक जानिब से नहीं लिये जा रहे हैं इसका फैसला आपको करना है मेरे साथ सिटी इंडिया टीवी पे बने रही है कैमरामेन मुहम्मद जमील के साथ माय हाफिज अकरम सिटी इंडिया टीवी हैदराबाद आयसे दिन के संगरेनी जोराए पर आज कुल जमाती खायदी ने जबरदस रास्तारों को एधिजाज किया है एधिजाजी खायदी खायदी का मतालबाई के हकूमत की जानिब से सहलाब सामतास्रीन के लिए जारी इंडादी रहम की तकसीम में धांदलिया हो रही है और हखदारों तक इनका हख नहीं पहुंच पा रहा है प्रिम्निस्टर जमातों के खायदी ने कहा कि अगर फौरी इन गल्तियों के इसलाब करते होए मुस्तहिक खावाम तक इमदादी रहम नहीं पहुंचाई जाती तो प्रगती भवन का घिराओ किया जाएगा भारत कम्रिश्टु पाटि आद्वर्यनलों अधे विधंगा कांग्रेस पाटि मित्रपक्षाला आद्वर्यनलों इवर्धबादितला मुंपकु कुर्याईन वर्धबादितला साया कोसं इरोजु रस्तारोको चेड़ं जरूत्तुंदी इप्रबुत्वाम दुन्नापोथ मित्रपक्षाला आद्वर्यनलों अधे विधंगा कांग्रेस पाटि आद्वर्यनलों इवर्धबादितला आद्वर्यनलों पैसली पीच्चिर दपा, निरुपेद लाईना दरित्र रेकाव दिगवना प्रजलू, निजांगा बादितुलांटे वालू, वालक सायम अंधीचकुन्डा, केवलमों, मरे अपार्टमेंटल उन्नों लको, नीलू रानों लको, वर्दमुंपु, गुरिगानों लको, इप गांधी एस्पिताल में जूनियर डॉक्टर्स की हरताल अब दूसरे दिन में दाखिल हो गई है जूनियर डॉक्टर्स ने आज सप्रिटेंडेंडेंट आफिस का घेराओ किया फिर आहाते दवाकाने में एक करेली का इतमाम किया गया है जूनियर डॉक्टर्स का कहना है कि पिछले साथ माँ से इनने सिर्फ कोविड मरीजों के लाज की हद तक महदूद कर दिया गया है और इनने दीकर मरीजों के लाज के तरीखकार को जानने का मौखा नहीं मिल रहा है वहीं आईदीन का कहना है कि रियासत के सबसे बड़े गांधी अस्पताल को सिर्फ कोविड मरीजों के लिए ही महफूस कर देने की वज़ा से मुखतलिप शौबजात में पोस्ट ग्राइजविशन करने वाले तुलबा का पुरा तालीमी साल भी साया हो रहा है लहाज हुकूमत को चाहिए कि वो इस खुस्स में फौरी अख्दामाद कर देवे मेडिकल दुलबा के मस्तग्मिल को बिगरने से बच जाए हलगा इसमली चाहना एंगुटाम में आज मेके में सिविक सप्लाइस और पॉलिस के मुश्टरी का कारवई में अवाम निसाम तख्सीम के चामल से भरी एक जीप को जब्त कर लिया गया है जिसमें सोला कुंटल चामल जब्त कर लिये के हैं सरकल इंस्पेक्टर चंडराएन गुटा रुदरा प्रासकर ने बताया कि एक बावसो जराय के खबर पर ये कारवाई की गई है इस मौगे पर दो अफराद खाजा पाशा और मेहमूद को ग्रिफतार कर लिया गया है इस मौगे पर मेंके में सिविल सप्लाई और दिदार फेरोस अब्दल जबार वदीगर भी मौजूद थे पेशे हमारे नमाएंदे मुहमद मुहसीन की ये रिपोर्ट इस मौगे पर दिदार फेरोस में कुछ अकिस का नाम उसका नम मौमद महमूद रेख है और एक मौमद खाजा मुही रहा है बहुत हैं साब बल्दी दफ्तर में जिले कलेक्टर मुशरफ अलीफ फारुखी ने मखामी MLA विठल रडी के हमरा एक अवामी खिदमत मरकस का इव्तिता अन्जाम दिया है उन्हें मजीद कहा कि इस प्रोग्राम के तहट भैसा बल्दीया को एक मौडर्न सफाई मशीन की बंजूरी भी अमल मिलाई गई है जिले कलेक्टर ने कहा कि शहर की तरखी के लिए भैसा बल्दीया का एहम रोड रहा है इस मौखे पर नाइब सदनेशीन बल्दीया भैसा चावेर एहमत वो दीगर कॉंसलरान भी उस वक्त महां मौजूद थे जाबिर गारू वाल इतरू प्रेजन्स लो इरो जो का मौज़न सीडिनन सर्विसेंटर इकड़ अरपक्टे आड़न जरगिति हुआ यह दो जानी ही रोज है नाच रेट चेस्ट नमू इम्प्रूब्मेंट माना कल्ला मोंगो कन्पिस्ट हुदी, अलाने गतम लो इकड़ थीशकुन्ना वाइन्सा मेन रोड, रोड वाइडिनिंग कानी, सेंट्रल मेडिया निवलप्मेंट कानी, स्ट्रीट लाइडिंग वर्क्स कानी, अधी गुड़ा धनंगा जर्बतु पुड़ी इक कारेकर मालनी इनागरिट शेडम जर्गिंदी, अन्रविल मुंस्पल मिनिस्टर स्ट्री केटी अरगारू, प्रज्येका भाइनसा मुंस्पाल्टी की निर्मन मुंस्पाल्टी की वेटिंग पेट्रेसी, अन्रविल MLA's अड़ चेर्मेंट्स अंदर अन्रविल मुंस्पाल्टी की निर्मन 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 मुंस आईने दकन की खबरों का सिलसला यहीं इखताम को पहुंचता है मजीद ताज़तरीन अपडेट्स के लिए आप देखते रहे है सिटी इंडिया टीवी हख की आवास दोस्तो अगर आपको हमारी न्यूज और इंटेटेमेट तमाम प्रग्राम पसंद आते हैं तो फिर लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आईकोन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी हर न्यूज और हर इंट्रेटेमेंट प्रग्राम से अपडेट रहें। देखते रहें सिटी इंडिया न्यूज हक्की आवाज।